Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. So today we will talk about how to boost processor speed on your Windows. Okay, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. Step by step हम बात करेंगे कि कैसे आप प्रोसेसर स्पीड को इंक्रीज करेंगे। ओके, सो फर्स्ट आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, देन आपको सेटिंग्स पे जाना होगा। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको विंडोज़ अपडेट पे जाना है और अगर आपके विंडोज़ में कोई भी लेटेस्ट अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप इसे अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। देन आप विंडोज़ सिक्योरिटी पे क्लिक करिए। देन आप वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन पे क्लिक करिए। एंड यहाँ पे हमें स्कैन ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा, स्क्रॉल डाउन करना है। माइक्रोसॉफ्ट डिफेंडर एंटीवायरस का पहले हम यूज़ करेंगे, ठीक है। आपने अपने पीसी को पूरा क्लीन कर लिया। क्लीन करने के बाद आपको सर्च पे टाइप करना है। सर्च पे टाइप करने के बाद आपको टाइप करना होगा यहाँ पे पावर ऑप्शंस, ठीक है। तो आपको एडिट पावर प्लान आपको शो करेगा। आप इस पे लेफ्ट क्लिक करिए। लेफ्ट क्लिक करने के बाद आपको चेंज एडवांस्ड पावर सेटिंग्स पे क्लिक करना है। ओके, देन यहाँ पे आपको जो फर्स्ट ऑप्शन मिलता है आप इस पर क्लिक करिए। अगर आपके पीसी में हाई परफॉर्मेंस मोड यहाँ पे शो हो रहा होगा तो सिंपल आप उसको सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे ऑप्शन शो करेगा प्रोसेसर पावर मैनेजमेंट। आप लेफ्ट में प्लस पे क्लिक करिए। मिनिमम प्रोसेसर स्टेट आपको शो करेगा, आप इस पर प्लस पे क्लिक करिए। जैसे कि हमारे इसमें हमने इसको सेटअप करके रखा है फाइव परसेंट। अगर आपके पास ये हंड्रेड परसेंट सेटअप होगा तो आप इसे ज़ीरो या फिर फाइव परसेंट सेटअप कर लीजिए, ठीक है। देन सेकेंड आता है आपका maximum power maximum processor state. आप इस पर भी प्लस पे क्लिक करिए। देन आप इसके हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करिए। अगर ये एट्टी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट होगा तो आप इसको हंड्रेड परसेंट करिए, ठीक है। देन आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको ओके पे टैप करना है, ठीक है। देन आप इसको कट करिए। कट करने के बाद आपको अगेन स्टार्ट पे क्लिक करना है, राइट क्लिक करना है। देन आपको टास्क मैनेजर पे क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपका सीपीयू, मेमोरी, डिस्क, नेटवर्क आपको देखने को मिलेगा कि कहाँ कहाँ पे कितना डाटा आपका यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले ये देख लेंगे कि जैसे कि अभी हम जो एप्लीकेशंस को यूज़ कर रहे हैं, लाइक ओबीएस स्टूडियो को हम यूज़ कर रहे हैं, तो ऑब्वियसली बात है कि ये लगभग टेन ट्वेल्व परसेंट यहाँ पे यूज़ कर रहा है सीपीयू को। अब यहाँ पे हम एंटी मैलवेयर सर्विस को हम यूज़ कर रहे हैं तो वो भी यूज़ कर रहा है कुछ। डेस्कटॉप विंडो मैनेजर को हम यूज़ कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे शो हो रहा है। देन यहाँ पे आपको शो कर रहा है विंडोज़ ऑडियो डिवाइस ग्राफिक्स, ठीक है। तो आपको ये शो हो रहा है ना। तो अभी हम क्या करेंगे कि जो हमारे हम अभी टास्क जो हम यहाँ पे कर रहे हैं उसी का हमारा सीपीयू यूज़ कर रहा है। बट अगर आपके पास में अनवांटेड एप्लीकेशन है जो बेफिजूल में आपका सीपीयू यूज़ कर रही है तो आप स्टार्टअप ऐप्स पे क्लिक करिए। अब आपको सिंपल उन एप्लीकेशंस को राइट क्लिक करना है और आप उसे डिसेबल करिए, ठीक है। डिसेबल करने के बाद जो है वो एप्लीकेशंस आपका ज़्यादा सीपीयू यूज़ नहीं कर पाएगी, ठीक है। Then last में आपको अगेन स्टार्ट पे क्लिक, स्टार्ट पे आपको राइट क्लिक करना है, then आपको डिवाइस मैनेजर पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको ऑप्शन शो करेगा प्रोसेसर का। Then यहाँ पे जितने भी आपके प्रोसेसर रहते हैं आप इस पर राइट क्लिक करिए, then आपको इन्हें अपडेट कर लेना है, ठीक है। अपडेट ड्राइवर पे हम क्लिक करेंगे, search automatically for drivers, the best drivers for your your device are already installed. Then इसको हम कट करेंगे एंड यहाँ पे हमें सिस्टम डिवाइसेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको हाई प्रिसिशन इवेंट टाइमर, आप इस पर लेफ्ट क्लिक करिए, then आप इस पर राइट क्लिक करिए, अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करिए, सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स पे टाइप करिए, then the best drivers for your device और ऑलरेडी इंस्टॉल्ड आपको शो करेगा, ठीक है। Then ये सेटअप करने के बाद आपको पावर पे क्लिक करना है और अपने पीसी को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। जैसे ही आप लोग इसे रीस्टार्ट करेंगे then आपका जैसा कि सेटअप था, आपको बूस्ट करना था प्रोसेसर सीपीयू को, बहुत हाईली आपका बूस्ट यहाँ पे हो जाएगा, ओके। अगर आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हमें WhatsApp कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.